ये आकाश्वणी है, अब आप चंद्रिका जूशी से समाचार सुनिए विदेश मंतरी सुब्रमनियम जैशंकर ने आज संसत के दोनों सदनों में बांगलादेश की स्थिति के बारे में बयान दिया बांगलादेश में अशान्ती के बीच भारत अपने राजनाईकों के माध्यम से वहां भारतिय नागरिकों के लगातार संपर्क में है लगभग 19,000 भारतिय नागरिके समय बांगलादेश में हैं जिन में 9,000 चात्र शामिल हैं आज राजे सभा में बांगलादेश की स्थिति पर बयान में विदेश मंत्री जैशंकर ने कहा कि धाका में भारतिय उच्चायों की सलाह पर पिछले महीने ही बड़ी संख्या में छात्र भारत लोटाए। तब तक कानून व्यवस्था बहल नहीं हो जाती तब तक वहे इस विशे में चिंतित रहेगा। विदेश मंत्री ने कहा कि वर्तमान स्थिति को देखते हुए सीमा सुरक्षा बल को भी सतर करहने का नरदेश दिया गया है। पिशले 24 घंटे से हम ढाका में अधिकारियों के साथ भी नियमित संपर्क में हैं। इस से पहले सरकार ने आज सुबह बांगलादेश की स्थिति पर विचार विमर्श के लिए सर्व दलिय बैठक बुलाई। विदेश मंत्री ने नेताओं को बांगलादेश के ताजा घटना करम के बारे में जानकारी दी। एक सोशल मीडिया पूस्ट में उन्होंने सर्व दलिय बैठक में मिली सर्व सम्मति और समर्थन की सराहना की। डियम के पार्टी के टियार बालू और विपक्ष के अन्य नेता भी बैठक में शामिल हुए। उधर ब्रिटन सरकार ने बांगलादेश की पूर्व प्रधान मंतरी शेख हसीना के स्तीफे के लिए जिम्मेदार अराजक स्थिति की संयुक्त रास्ट्र से जाच कराये जाने के मांग की है। शेख हसीना को कल सेना के विमान से देश छोड़ने के लिए बाध्यों होना पड़ा था। ब्रिटन के विदेश मंतरी डेविड लेमी ने कहा कि उनका देश बांगलादेश में शांती पूर्ण और लोगतांतरिक स्थिति चाहता है। उन्होंने कहा कि पिछले दो सब्ताह से बांगलादेश में अपरात्याशित हिंसा में अनेक लोगों की जान गई है और इस तरह कि घटनाओं की स्वतंतर जांच करना जरूरी है। सीमा सुरक्षा बल B.S.F. के महानेदेशक दलजीत सिंग चौधरी ने आज पश्चम भंगाल के उत्तर 24 परगना जिले में भारत बांगलादेश सीमा का दोरा किया। उनके इस दोरे का उद्देश्य सीमा वर्तिक शित्रों में B.S.F. की संचालन गत और रणनेतिक तयारी की समीख्षा करना था। फिजी की राजधानी सुवा में भारत बंशियों और भारत मित्रों ने आज राष्ट्रोपती ड्रापदी मुर्मु के सम्मान में स्वागत समरहू का आयूजिन किया। इस अवसर पर राष्ट्रोपती ने कहा कि फिजी में उन्हें घर जैसा महसूस हो रहा है। उन्होंने भारतिय मूल के लोगों द्वारा अपनी संस्कृती और पारंपर एक मूल्य अक्षुन रखे जाने की सराहना की। राष्ट्रोपती फिजी की दो दिवसिय यात्रा पर हैं और उन्हें फिजी के सर्वूच नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया। राष्ट्रपती मुर्मू कल से 9 अगस्त तक न्यूजिलंड के दोरे पर रहेंगी। सरकार ने आज कहा कि देश में पिछले 10 साल में वामपंथी उग्रवाद में कमी देखी गई है। लोगसभा में प्रशनकाल में जवाब देते हुए ग्रह राज्यमंत्री नित्यानंद राय ने कहा कि वामपंथी उग्रवाद से प्रभावित जिलों की संख्या आप घटकर 38 रह गई है। जबकि 2013 में ये संख्या 126 थे। पैरेस उलिम्पिक में महला मुक्य बाजी की फ्री स्टाइल 50 किलोग्राम भारवर्ग स्पर्धा में भारत की विनेश फोगाट ने विश्वर चैंपियन जापान की यूईई सूसाकी को हरा कर सेमी फाइनल में जगह बना ली है। भाला फेंक में नीरत चोपड़ा अपनी चुनौती पेश कर रहे हैं किशोर जेना क्वालिफिकेशन राउन में जगह नहीं बना सके। इसके साथ ही ये समचार बुलिटिन समाप्त हुआ।